नमस्कार दोस्तों और किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है। हमारे शरीर में दातों और हड्यों को मजबूत बनाये रखने के लिए कैल्शियम बेहद ही जरूरी होता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड्या और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्या कमजोर होने की वज़ा से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम की कमी की वज़ा से दातों की जड़े कमजोर हो जाती हैं। और दांत भंगुर होकर तूटने कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में रिकित्स हो सकता है और 19 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों में ओस्टियो मलेशिया और ओस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है ओस्टियो पोरोसिस एक हड्डियों का रोग है जिसमें हड्डियां बहुत ही कमजोर और वह अंदर से खोखली हो जाती है, जिसकी वज़ा से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर शरीर की हड्यों और जोडों में दर्द रहने की समस्या भी हो सकती है। कैल्शियम के साथ विटामिन D भी लेना जरूरी होता है, शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अ ले रहे हैं, तो ऐसी स्थिती में आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स बेकार हैं, क्योंकि विटामिन D के बिना आपके शरीर में कैल्शियम का अवशोशन नहीं होगा, और आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स पेशा है इसलिए आपको विटामिन डी के सप्लिमेंट्स अलग से लेने की जरूरत नहीं होती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें अब हम डिसकस करेंगे की ओमिलकेल फॉरट टैबल होने पर शरीर के जोडों हड्यों व मांस्पेशियों में दर्ध होने पर नियूरोपैथिक दर्ध होने पर यानि नसों का दर्ध होने पर डाइबिटिक नियूरोपैथी होने पर गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए औस्टियो पोरोसिस होने पर औस्टियो मलेशिया या रिकिट्स होने पर, शरीर में नुट्रिशन की कमी होने पर, शरीर में दातों, जोडों और हड्डियों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए और जो व्यक्ति मिर्गी या दौरों की दवाईया ले रहे हैं, जैसे फेनोबार बिटल फेनीटोइन उन व्यक्तियों को भी डॉक्तर ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को लेने की सला दे सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है और किन व्यक्तियों को ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को लेने की जरूरत पड़ सकती है जो व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी डाइट लेते हैं और दूद्ध दही जैसे डेरी प्रोड़क्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है इसलिए ऐसे व्यक्तियों को ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को लेने की जरूरत पड़ सकती है महिलाओं में मेनोपोस के बाद इस्ट्रोजन हॉर्मोन का प्रोडक्शन कम हो जाता है जिसकी वजह से महिलाओं में मेनोपोस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है और औस्टियोपोरोसिस होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है इसलिए कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और औस्टियोपोरोसिस से बचने के लिए डॉक्टर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं, तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। क्योंकि प्रोटीन और नमक का सेवन अधिक मात्रा में करने से शरीर से कैल्शियम ज्यादा मात्रा में बाहर निकलता है। अगर आपने स्टेरोइड दवाओं का सेवन लंबे समय तक किया है या कर रहे हैं, तो आपका डॉक्टर ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। क्योंकि स्टेरोइड दवाओं का लंबे समय तक सेवन करने से औस्टियोपोरोसिस हो सकता है। इसलिए औस्टियोपोरोसिस होने के रिस्क को कम करने के लिए भी डॉक्टर ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा kidney failure होने पर भी शरीर में calcium की कमी बहुत जल्दी होती है। जिन व्यक्तियों को lactogen tolerance की समस्या है। उन व्यक्तियों में भी calcium की कमी हो सकती है। lactogen tolerance की समस्या होने पर व्यक्ति दूद को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है। जिसकी वज़ा से भी शरीर में calcium की कमी हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्द, पेट में गैस, पेट में भारीपन, दस्त या स्टूल के अंदर fat आती है। तो ये लक्षन lactogen intolerance के हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की omilcal forehead tablet को कैसे लेना recommended होता है। अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर omilcal forehead tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। omilcal forehead tablet की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको omilcal forehead tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। omilcal forehead tablet को कितने समय तक लेना चाहिए। या उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकता है। इसलिए omilcal forehead tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। दूद में calcium भरपूर मात्रा में पाया जाता है और दूद से बने उत्पात जैसे पनीर और दही में भी calcium अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर की calcium की कमी को प्राकृतिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहिए। तो आपको इनका सेवन परियाप मात्रा में करना चाहिए। एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है। अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रती दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बाट कर सुभा शाम पी लेता है। तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है। इसके अलावा मूंग दाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैल्शियम से भरपूर होते हैं। इसलिए इनका सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ओमिलकेल फॉरट टैबलेट एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादा तर व्यक्तियों में ओमिलकेल फॉरट टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप Omilkel for a tablet को recommended dose से ज्यादा dose में लेते हैं तो इसकी वज़ा से blood में calcium का level ज्यादा हो सकता है जिसको hypercalcemia भी कहते हैं शरीर में calcium का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है कुछ research में यहाँ पाया गया है कि blood में calcium का level ज्यादा होने से दिल से संबंधित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है किटनी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है इसलिए doctor की सलाह के बिना Omilkel for a tablet को ज्यादा dose में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाह थारोइड की tablet और Omilkel for a tablet को एक साथ नहीं लेना चाहिए क्योंकि थारोइड की tablet और Omilkel for a tablet को एक साथ लेने से थारोइड की tablet का अवशोशन कम हो सकता है जिसकी वजह से थाइरोइड की टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है अगर आप थाइरोइड की टैबलेट को लेते हैं तो आपको थाइरोइड की टैबलेट और ओमिलकेल फॉरट टैबलेट में आज से लेकर 10 घंटे का गैप रखना चाहिए किडनी की कोई समस्या होने पर और किडनी में पत्री होने पर ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए आपको ओमिलकेल फॉरट टैबलेट को लेते समय आईरन के सप्लिमेंट लेने से बचना चाहिए क्योंकि कैल्शियम के साथ आइरन के सप्लिमेंट लेने से कैल्शियम शरीर में आइरन के अवशोशन को रोक सकता है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ओमिलकेल फोरट टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं